जादे काफी स्क्रेस लगी रोड ये इन तक उसको डॉक्टर भी चिला लोगे का चलिये रहा है कि किसी ने बहुती बुरा इल्जाम लगाया पापा पर की उन्होंने मैच फिक्सिंग की है और उसके बाद पापा बहुत हड हो जाते और जो कि आध्या ने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि पापा अब जाके इतना उसके मना करने के बाद भी जाके शराब पियेंगे तो वहां पहुंचते और देखते कि ने ने पापा यहां तो नहीं हो सकते उन्होंने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वह शराब को हाथ भी नहीं लगाएंगे बट फिर उन्ह कि आध्याने हसे प्राप काद बने लिए भी सिभी भी सके तुरिज्व कर घेहेँ हैं एक षिदि같नो कि ci हैं कि पठीज के और जदू और जाते हैं कि सर अव्री जाती हैं चूरिज ऐस हैं संच करणा हैं अज़ाद है काफी पैशान अपने डैडी को रेजिए उसके पिता जी की नहीं है लेकिन कुछ इल्जाम लगे हैं उनके उपर और एक शक्स है जो की पूरी भीड को उतेजित करता है कि उनके उपर हाथ उठाए और भीड जो है वो इतना मारति है कि जीने मरने पर बाता जाती है तो आधया जो है वो अपने पिताजी को लेकि अस्पताल लाएगे और पूरे समय में वह ज्श को फोन करती है Māori को मेसेज करती है ये अगर सारी कानी खुल जाये लेकिन हां मुझे कर réflexe को रिकाला लड़की बहुत परेशान हैं और कुछ उसको जो roller के एक उपर्शक होने लगा है मुझे पता चला कि उसने थपड मारा है मैं तो था नहीं उस शौट में क्यूंकि मैं तो अंदर बिस्तर पर पड़ावर है लेकिन जाहर है कि दोनों के बीच में कोई ने कोई तो गलत फैमी है जो कि आगे आने वाले एपिसोड में दूर होगी, लिकिन हाँ, फिलाहल दोरों के बीच में मन मुटाब यह है, वो काफी जाता है. एक चीज तो यह हम लोगों ने तैम आनी है, क्योंकि किसी भी इंसान का स्वभाव जो है, वो एक दम से एक दम में नहीं बदल जाता है. तो आध्या को इस बात भरोसा है कि कुछ भी होगा उसका बाप करप नहीं है, और जो बात सही भी है, तो कभी-कभी किसी का यह कह देना कि मैं गलत नहीं हूँ, वो ही काफी होता है, और उतना भरोसा उसका अपने बाप के उपर है.